Hello everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. यहाँ पर आप लोगों के लिए मैं एक सीरीज़ लेकर आई थी जहाँ पर हम बात कर रहे थे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में या फिर गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के बारे में। इसके बाद हम वायसराय ऑफ इंडिया के बारे में भी चर्चा करेंगे। बेसिकली जो भी ब्रिटिशर्स के गवर्नर हमारे देश में रहे, उन्होंने क्या क्या रिफॉर्म किए, पॉलिसी बनाई, क्या अच्छा काम किया, बुरा काम किया, कौन से बैटल लड़े गए, वो सारी घटनाओं को हम डिस्कस करते हैं क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। तो आज हम बात करने वाले हैं विलियम बेंटिंक के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल है और यहाँ से आपको एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चंस मिलेंगे, इसलिए आप लोगों से मैं कहूँगी कॉपी पेन लेकर बैठिए, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके बारे में आप लिखते जाइए। जैसे कि सती प्रथा को बंद करने का काम इन्होंने किया था, ठगी सिस्टम या ठगी प्रथा को बंद करने का काम इन्होंने किया था, इन्होंने ही पहली बार हमारे देश में मेडिकल कॉलेज बनवाया था। अभी तक आप लोग जब पढ़ रहे हैं तो संस्कृत कॉलेज बन रहे हैं, है ना, दूसरे कॉलेजेस बन रहे हैं, लेकिन मेडिकल कॉलेज की चर्चा नहीं हुई थी, तो वो इन्होंने किया था। और क्या क्या काम किए आज हम पूरे सेशन में यहाँ पे समझने वाले हैं, क्योंकि कई सारे रिफॉर्म जो है वो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने किए हैं। ऐसा बोलते हैं इतिहासकार कि ये इंग्लैंड के बहुत ही अमीर परिवार से बिलोंग करते थे, है ना, तो इनके मन में वो लालच नहीं था या भ्रष्टाचार नहीं था कि हम आएंगे गवर्नर बन के भारत में और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो उससे फ़ायदा उठाएंगे, करप्शन करेंगे, क्योंकि इसके पहले के जो गवर्नर रहे हैं उन्होंने इस तरीके से कोई रिफॉर्म नहीं किया और करप्शन के चार्जेस भी इसके पहले के गवर्नर में आपने देखे हैं, है ना। लेकिन इनके मन में ऐसा कुछ नहीं था, तो इन्होंने सोचा कि हमको भारत में रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। और इस, इसके अलावा इंग्लैंड में इस समय जो है वो उदारवादीकरण मतलब लिबरलाइजेशन चल रहा था और उससे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे, काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे विलियम बेंटिंक। इसलिए भारत में भी उन्होंने कई सारे रिफॉर्म, चाहे वो पॉलिटिकल रिफॉर्म हो, एजुकेशनल रिफॉर्म की बात करते हैं हम, सोशल और इकोनॉमिक रिफॉर्म करने का काम इन्होंने किया। तो आज हमें इनके ये सारे रिफॉर्म यहाँ पे समझने हैं, ठीक है। तो कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, इसकी PDF आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगी। अगर आप नोट्स नहीं बना पा रहे हैं तो PDF आप वेबसाइट से ले सकते हैं। और सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। अच्छा, इसके पहले मैं कई सारे गवर्नर्स के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे चुकी, जैसे कि सबसे पहले हमने बात की थी वॉरेन हेस्टिंग के बारे में। अब यहाँ पे समझने वाली एक ज़रूरत है, देखिएगा, हम सभी को पता है कि हमारे तीन प्रेसिडेंसियाँ हुआ करती थी, ठीक है। एक बंगाल प्रेसिडेंसी थी, मद्रास प्रेसिडेंसी थी, सॉरी बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी और मद्रास प्रेसिडेंसी थी। ये कहानी तो आप सभी को पता होगी। तीनों प्रेसिडेंसी के अपने अपने गवर्नर हुआ करते थे, जो कि अपनी प्रेसिडेंसी के लिए नियम बनाने का काम, कानून बनाने का काम, रेगुलेशन करने का काम किया करते थे, ठीक है। सबसे पावरफुल जो प्रेसिडेंसी बताई जाती है वो बंगाल प्रेसिडेंसी बताई जाती है, क्योंकि फर्टाइल ज़मीन थी, ट्रेड वहाँ ज़्यादा होता था, है ना। तो बंगाल जो था वो बहुत महत्वपूर्ण एरिया या प्रेसिडेंसी जो थी वो ब्रिटिशर्स की थी।
ठीक है, तो बंगाल का बंगाल प्रेसिडेंसी के जो पहले governor थे वो रॉबर्ट क्लाइव थे, और रॉबर्ट क्लाइव पे मैंने आपको सेपरेट वीडियो बताया हुआ है। ठीक है, तो रॉबर्ट क्लाइव थे, लेकिन आपको पता है जब रेगुलेटिंग एक्ट सेवनटीन सेवेंटी थ्री आता है उसके बाद बंगाल के governor को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। तो बंगाल के पहले गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग को बना दिया गया, और वॉरेन हेस्टिंग मतलब बंगाल का जो गवर्नर जनरल होगा उसके पास थोड़ी सी और पावर होगी कि वो मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी के लिए भी रेगुलेशन कर सकता है, नियम कानून बना सकता है। ये बात आपने देखी थी। तो अभी तक क्या कहानी चल रही थी, पहले बंगाल का governor था, फिर बंगाल का वो गवर्नर जनरल हो गया। आज हम जो डिस्कशन करने वाले हैं, आज हम डिस्कशन करने वाले हैं कि चार्टर एक्ट आता है अठारह सौ तैंतीस। चार्टर एक्ट पास होता है अठारह सौ तैंतीस का, और उसके अंतर्गत बोला जाता है कि जो बंगाल के गवर्नर जनरल होंगे अब उन्हें भारत का गवर्नर जनरल कहा जाएगा। तो बंगाल का आखिरी गवर्नर जनरल और भारत का पहला गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक है, जिनके बारे में आज हम डिस्कस कर रहे हैं। I hope आपको इतनी पिक्चर समझ में आई होगी। इसके पहले कि आप सारे वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो आप प्लेलिस्ट में वो सारे वीडियो देख सकते हैं वॉरेन हेस्टिंग के बारे में, उनके समय में क्या क्या हुआ, जैसे कि पहला मराठा वॉर हुआ, सालबाई की संधि हुई, लॉर्ड कॉर्नवालिस, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस जो भी परमानेंट सेटलमेंट लेकर आए थे, जमींदारी सिस्टम को इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। इसके अलावा इन्होंने सर्किट और आपका जो दीवानी अदालत और अपीलेट अदालत या COURT की स्थापना की थी, जो हमने आपको कॉर्नवालिस कोड में बताया था। उसी कॉर्नवालिस कोड को रिफॉर्म, उस कॉर्नवालिस कोड को रिफॉर्म करने का काम विलियम बेंटिंक करेंगे, जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, नेक्स्ट है लॉर्ड वेलेजली। तो लॉर्ड वेलेजली ने सब्सिडी अलायंस लेकर आए थे, सहायक संधि। चौथे नंबर का मैसूर वॉर हुआ था। चौथे नंबर के मैसूर वॉर के बाद की क्या कहानी थी वो आज हमें थोड़ी सी यहाँ पे समझनी है, क्योंकि मैसूर मैसूर पे अब ब्रिटिशर्स का अधिकार हो जाएगा, वो आज हम यहाँ पर देखेंगे। Lord Minto one, treaty of Amritsar with Raja Ranjit Singh की थी इन्होंने। लॉर्ड हेस्टिंग के समय जो है वो एंग्लो नेपाली वॉर हुआ था, जिसे ट्रिटी ऑफ सगोली हुई थी। थर्ड मराठा वॉर हुआ था। रैयतवारी सिस्टम इनके समय इंट्रोड्यूस की गई थी। तो आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की होगी कि अभी तक के जो भी governor चल रहे हैं, कभी मराठाओं के साथ लड़ाई हो रही तो कभी मैसूर के साथ वॉर हो रही है, तो कभी नेपालीज के साथ, तो कभी अफगानों के साथ, कभी रोहिल्ला वॉर हो रही है, तो अभी तक या पिंडारियों के साथ लड़ाई चल रही, तो अभी तक हमेशा क्या हो रहा है, वॉर हो रहा है, लड़ाई हो रही है, युद्ध हो रहा है। और जब लड़ाई होती है तो जान माल का नुकसान तो होता है, तो बहुत ज़्यादा खर्चा जो है वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का खर्च हुआ। तो मतलब जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की हालत थी वो बहुत कमज़ोर थी, फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहे थे कंपनी के अंदर। तो अब उस कंपनी को बचाने का काम, उस फाइनेंशियल क्राइसिस से कंपनी को उभारने का काम जो है वो विलियम बेंटिक करते हैं, क्योंकि विलियम बेंटिक के समय ऐसा कोई युद्ध हो नहीं रहा है कि बहुत ज़्यादा खर्चा हो रहा है। अब हमें खर्चों को कम करने की ज़रूरत है और अपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको रिफॉर्म करने की, उसको और मजबूत करने की ज़रूरत है, ऐसा विलियम बेंटिक का सोचना था, तो उन्होंने वही किया।
ठीक है ठीक है। तो आज हम बात करेंगे यहाँ पे लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में। तो इनके समय की कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं, जैसे कि इन्होंने सती प्रथा को बंद करने का काम किया था अठारह सौ उनतीस में, वो हम देखेंगे कैसे क्या काम किया। चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस इनके समय पास हुआ था, वो हम देखेंगे। इन्होंने ठगी सिस्टम को ख़त्म किया था, ठगी प्रथा को ख़त्म करने का काम किया था, वो हम देखेंगे। जो फीमेल इन्फेंटिसाइड होता है, जो आपकी आ, मतलब कह सकते हैं कि बालिकाओं का वध कर देते थे, लड़कियों को मार देते थे, उस प्रथा को रोकने का काम किया। नरबलि प्रथा जो चलती थी, है ना, जो आपकी देवी देवताओं की पूजा होती थी, तो उसमें क्या करते थे, इंसानों की बलि दे देते थे, तो उस प्रथा को यहाँ पे रोकने का काम इन्होंने किया है। तो और क्या क्या रिफॉर्म किए हैं, क्या क्या काम किए हैं, वो आज हमें यहाँ पे एक एक करके समझने हैं। क्लियर? तो आपको अभी तक की पिक्चर समझ में आई होगी। बच्चे कमेंट करते हैं कि मैम लॉर्ड डलहौजी के बारे में कब बताओगे या किसी और governor के बारे में कब बताओगे। देखिएगा, बेसिकली होता क्या है ना कि आपको जब आप कोई चीज़ पढ़ते हैं तो अगर आपको टाइमलाइन का अंदाज़ा होता है कि कहाँ से कहानी शुरू हुई है तो आपको पढ़ने में आसानी होती है। तो अगर हम सीक्वेंस से चलेंगे, जैसे कि हम वॉरेन हेस्टिंग्स से अभी हम लॉर्ड विलियम बेंटिंक तक पहुँचे हैं, तो अगर आप सीक्वेंस से चलेंगे तो आपको चीज़ों को समझने में आसानी होगी कि ऐसा क्यों हो रहा है, है ना, या रिफॉर्म हो रहा है तो रिफॉर्म कब होते हैं, जब प्रीवियस में कुछ हुआ होगा तो आज के समय में रिफॉर्म किए जाएंगे, चेंजेस किए जाएंगे। तो पिछली कहानी आपको नहीं पता होगी तो आगे की कहानी आपको रिलेट करने में दिक्कत होगी। तो लॉर्ड डलहौजी या कोई भी governor है वो हम देखेंगे, क्योंकि हमारा तो टारगेट है कि हमें राजगोपालाचारी तक पूरी कहानी यहाँ पे समझनी है। तो अभी तो हम विलियम बेंटिंक पे ही पहुंचे हैं, तो धीरे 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 हम पूरी कहानी को समझेंगे। बस आप इत्मीनान से सुनते जाइए, पढ़ते जाइए, सेशन पसंद आए तो शेयर करते जाइए। ठीक है, तो स्टार्ट करें लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में। चलिए, सो बेंटिंक के बारे में कहानी यह है कि एक बहुत संपन्न, एक अमीर परिवार से ये बेसिकली बिलोंग करते थे और इन्होंने ब्रिटिश आर्मी को मात्र जब ये सोलह साल के थे, महज एक सोलह साल का बच्चा था ये बेंटिंक, तब उसने ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन कर लिया था। और उसके बाद you know आप कोई भी ट्रूप को या कोई भी एजेंसी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को जब आप ज्वाइन करते हो तो आपका फिर इंक्रीमेंट होता जाता है, होता जाता है और आपकी रैंक बढ़ते जाती है। तो ऐसा ही इनके साथ हुआ, सेवनटीन नाइन्टी एट तक एक कर्नल की रैंक पे पहुंच गए। ठीक है, अब अभी तक हम ये कहानी समझते हैं कि जो विलियम बेंटिक थे वो अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस तक, अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस तक भारत के जो है वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया रहे, है ना, last governor general of Bengal और first governor general of India रहे। लेकिन इसके पहले की क्या पिक्चर थी, ऐसा तो है नहीं कि अचानक से उड़ के आए और भारत में एंट्री ले ली, नहीं, कभी तो पहले भारत आए होंगे, कभी तो कुछ तो किया होगा इन्होंने। तो बिल्कुल अठारह सौ तीन की अगर हम बात करते हैं तो अठारह सौ तीन में इन्हें मद्रास प्रेसिडेंसी का governor बनाया गया था। मैंने आपको बताया ना, तीन अलग अलग प्रेसिडेंसी थी, तीनों अलग अलग प्रेसिडेंसी के अपने अपने गवर्नर्स हुआ करते थे। तो अठारह सौ तीन में इन्हें मद्रास प्रेसिडेंसी का governor बनाया गया था। और इनके समय में ही एक बहुत बड़ी घटना होती है जिसे हम बेल्लौर विद्रोह के नाम से जानते हैं। पहले उसको देख लेते हैं, बेल्लौर म्यूटिनी अठारह सौ छह, वेल्लोर का सिपाही विद्रोह। अब होता क्या है कि जो यहाँ पे विलियम बेंटिंक के समय जो कमांडर इन चीफ यहाँ पे मद्रास में होते हैं उनका नाम रहता है सर जॉन क्रेडॉक, ठीक है ना, सर जॉन क्रेडॉक ये इनका नाम होता है। अब ये क्या करते हैं, जो मद्रास की आर्मी होती है, जो सोल्जर्स होते हैं, उनको हिंदू हिंदू जो सिपाही होते हैं उनको बोलते हैं कि आप टीका नहीं लगाओगे, कोई भी ऐसी चीज़ आप नहीं पहनोगे जो कि रिलीजियस सिंबल को डिनोट करती है, है ना। जो मुस्लिम सोल्जर्स थे उनको बोला कि आप दाढ़ी वाड़ी नहीं रखोगे, क्लीन शेव करो, है ना। तो ये आप क्या कर रहे थे, किसी के धर्म पर प्रहार कर रहे थे। जैसे भी कुछ समय पहले आप लोगों ने कर्नाटका में केस देखा था, हिजाब वाला केस। तो जब भी किसी भी व्यक्ति, कोई भी कम्युनिटी के व्यक्ति के आप धर्म पे प्रहार करते हो तो विद्रोह तो होता है। तो यहाँ पर भी हिंदू और मुस्लिम जो सिपाही थे, जो आर्मी थी, उन्होंने विद्रोह कर दिया। उन्होंने विद्रोह कर दिया कि आप हमारे धर्म पे आहत कर रहे हैं, आप हमें बोल रहे हैं कि हम टीका ना लगाएं, आप हमें बोल रहे हैं कि हम क्लीन शेव करें, है ना, हम कोई रिलीजियस थिंग्स को बियर नहीं कर सकते, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि दर्शाती है धार्मिक चीज़ों को हम उसको कैरी नहीं कर सकते। तो ये सारी घटनाएं हो रही थी, इसके कारण एक सिपाही विद्रोह होता है बेल्लौर में, ठीक है, मद्रास प्रेसिडेंसी में, ठीक है। अठारह सौ छह की घटना है, अठारह सौ छह की घटना है। और ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इसे बहुत बुरी तरीके से दफनाने का काम, मतलब काफ़ी सारे सिपाहियों की हत्या करके इस विद्रोह को ख़त्म करने का काम किया था। तो ये घटना भी विलियम बेंटिक के समय की बताई जाती है। क्लियर है। अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस की जो मैं बात कर रही हूँ, जब ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया रहते हैं तो कई सारे अपने टेन्योर में कई सारे ये रिफॉर्म करते हैं। कई सारे रिफॉर्म करने का क्रेडिट इनको जाता है। इन्होंने एजुकेशनल मतलब शिक्षा के क्षेत्र में, सोशल मतलब सामाजिक क्षेत्र में, और जुडिशियल मतलब आपका जो जुडिशरी है, है ना, न्याय व्यवस्था है, उसमें रिफॉर्म करने का काम इन्होंने किया है। सबसे बड़ी बात इन्होंने क्या किया है, इन्होंने फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम जो है वो एक तरीके से इंट्रोड्यूस करने का काम ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में किया था, जिससे इन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को BANK करप्ट होने से बचाया था। तो सबसे पहले हम फाइनेंशियल रिफॉर्म देखते हैं और बाकी फिर एक एक करके सारे रिफॉर्म्स को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आइए बात करते हैं condition of finance of the company. अब देखो हुआ क्या था, पिछले कुछ समय में जो governor थे <coughs> भारत में, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे, तो कई सारे तो बहुत ज़्यादा भ्रष्ट थे, बहुत ज़्यादा करप्ट थे, वो तो अपने बेनिफिट के बारे में सोचते थे, तो कंपनी को कम फ़ायदा हो रहा था और जो governor बन के आए थे, जो अधिकारी थे, जो ऑफिसर्स थे, उनको ज़्यादा फ़ायदा हो रहा था, वो एकदम मालामाल हो, हो रहे थे और कंपनी BANK करप्ट हो रही थी, ठीक है। इसके अलावा पिछले कभी कुछ समय में क्या है, काफ़ी सारे वॉर हुए, चाहे वो मराठा के साथ हो, मैसूर के वॉर हो, रोहिल्लास, पिंडारीज, है ना, इन सभी लोगों के साथ समय समय पर Afghan war, Nepalese war, vermi war, तो कई सारे वॉर हुए। और लंबे समय से वॉर में होने के कारण ईस्ट इंडिया कंपनी की जो फाइनेंशियल हालत थी वो काफ़ी ज़्यादा खराब हो गई थी, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा खराब हो गई थी। और उसके अलावा जब आपकी वर्मीज वॉर हुई थी, जो कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में आपको डिस्कस किया था, तो वर्मी वॉर के समय जब इंडियन सोल्जर्स को बोला गया था कि आप जो है वो समुद्र को क्रॉस करके जाएंगे, तो जो बैरकपुर का विद्रोह हुआ था वो भी मैंने आपको डिस्कस किया था। तो इन सारी घटनाओं को दबाने के लिए और फाइनेंशियल स्थिति को इम्प्रूव करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी की कुछ फॉलोइंग स्टेप जो हैं वो लिए गए थे विलियम बेंटिंक के द्वारा। क्या क्या इन्होंने फाइनेंशियल रिफॉर्म किए उनको हम नॉर्मल हमारी भाषा में समझाते हैं, बाकी जो लिखा है वो तो आप पढ़ ही लेंगे। सबसे पहले इसने क्या किया, सबसे पहले इसने किया यार ये जो बड़े बड़े अधिकारी हैं, जो बड़े बड़े अधिकारी हैं, हम उनके वेतन के साथ तो हम कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, वेतन जितना मिल रहा है वेतन तो उतना मिलेगा, लेकिन उनको जो भत्ते मिलते हैं, भत्तों का मतलब क्या होता है, जो अलाउंसेस मिलते हैं, जैसे कि आज भी हमारे जो SARKARI नौकरियां होती है कितने सारे अलाउंसेस मिलते हैं, बिजली का बिल गवर्नमेंट दे देती है, आ, कोई बड़ा गवर्नमेंट एम्प्लॉय तो उसको कार मिलती है, घर मिलता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल देते हैं वो, और कई सारे भत्ते मिलते हैं कि नहीं। तो वैसे ही उस समय भी जो बड़े ऑफिसर्स हुआ करते थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, उनको वेतन के अलावा भत्ते भी मिलते थे, मतलब सैलरी के अलावा अलाउंसेस भी मिलते थे। तो अलाउंसेस को कट करने का काम इसने किया, जिससे फाइनेंशियल जो कंडीशन है कंपनी की उसको थोड़ा सा बढ़ाया जा सके। पहली चीज़ इसने ये की। अगली बात अगली बात इसने क्या कहा, इसने दो डिपार्टमेंट बनाए, एक सैनिक डिपार्टमेंट और एक असैनिक कमेटी, सैनिक कमेटी और एक असैनिक कमेटी। और इस कमेटी को बोला गया आप जरा देख के बताओ कि आर्मी में हमें कौन कौन से पदों की रिक्वायरमेंट नहीं, जो ऐसे बेफिजूल बना दिए गए हैं नाम मात्र के लिए, और वहां पे कोई व्यक्ति बैठा है बस वो सैलरी ले रहा है और उस पद की जरूरत नहीं है। वैसे जो दूसरा डिपार्टमेंट है जैसे कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, जुडिशरी है, उनमें ऐसे कौन से पद है या कौन से ऐसे व्यक्ति हैं किस पोजिशन पर जिनके पास कोई काम नहीं है, बस वो पद पर बैठे हुए हैं। तो ऐसी दो कमेटी बनाई गई और रिकमेंडेशन मांगी गई, और जिन पदों की रिक्वायरमेंट नहीं थी, जो अनावश्यक पद क्रिएट किए गए थे, उन सबको खत्म करने का काम इसने किया। क्लियर है? तो दो काम हो गए। क्या क्या कर दिया, जो ऑफिसर्स थे उनके अलाउंसेस को, उनके भत्तों को कम करने की बात की, ठीक है। उसके अलावा इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो आपका अनावश्यक पद थे, जबरदस्ती जो क्रिएट किए गए थे जिनकी ज़रूरत नहीं थी, उनको ख़त्म करने का काम किया, ठीक है। इसके पहले जो लॉर्ड कॉर्नवालिस तक और उसके पहले का जो समय था, तब बड़ी पोजीशंस पे जो है वो इंडियंस को भर्ती नहीं किया जाता था, इंडियन को केवल छोटी छोटी नौकरियों के लिए भर्ती किया जाता था। पर इन्होंने कहा कि नहीं, हम किसी भी व्यक्ति के साथ उसके जन्म स्थान, उसकी जाति, उसके कलर को लेकर भेदभाव नहीं करेंगे, तो हम बड़ी पोजीशन पे भारतीयों को भी नियुक्त करेंगे। उसका रीज़न क्या था कि अगर कोई बड़ी पोजीशन है, बड़ी पोजीशन पे आप ब्रिटिशर्स को अपॉइंट कर रहे हो, तो आपने इंग्लैंड से किसी ब्रिटिशर्स को बुलाया और बड़ी पोजीशन पे अपॉइंट किया, तो वो सैलरी भी ज़्यादा लेगा, सैलरी भी ज़्यादा लेगा। लेकिन वहीं अगर किसी बड़ी पोजीशन पे आप इंडियन को अपॉइंट करेंगे तो इंडिया में तो सैलरी का रेट वैसे ही आज भी कम है, तब भी कम था, है ना, तो आपके खर्चे क्या होंगे, कम होंगे। किसी ऑफिसर पोस्ट पे, किसी बड़े पोस्ट पे अगर इंडियन को अपॉइंट करोगे तो आपके खर्चे क्या होंगे, कम होंगे, क्योंकि उनको सैलरी कम देना पड़ेगी। तो उन्होंने बोला कि नहीं, हम बड़ी पोस्ट पे जो है वो इंडियन को अपॉइंट भी करेंगे, जिससे एक फाइनेंशियल बैलेंस भी बन सके। ये बात इन्होंने कही।
ठीक है, इतनी चीज़ें क्लियर हुई। अगली बात इन्होंने क्या किया, इन्होंने देखो ये यही चीज़ें यहाँ पे लिखी है। He reduce all officer salary and allowances, he reduce the number of officers on the payroll, he abolish the double battalion system in the military department. ठीक है, ये सारे काम किए। इसके अलावा अब अफीम की खेती उस समय होती थी, ओपियम का कल्टीवेशन होता था, और ओपियम की कल्टीवेशन पे एक तरीके से मोनोपोली जो थी वो ब्रिटिशर्स की नहीं थी, डच भी ओपियम का मल्टी कल्टीवेशन करते थे, फ्रांसीसीज भी करते थे। लेकिन पोर्ट्स, जो बड़े पोर्ट्स थे वो किसके कंट्रोल में थे? वो बड़े पोर्ट्स कंट्रोल में थे किसके? यहाँ पर ब्रिटिशर्स के। तो ओपियम को जब आप एक्सपोर्ट करोगे तो आपको पोर्ट का सहारा देखना लेना पड़ेगा, है ना। और पोर्ट का कंट्रोल तो ब्रिटिशर्स के पास था, तो ओपियम की ट्रेडिंग पे, उनके कल्टीवेशन पे इन्होंने इम्पोर्ट जो ड्यूटीज़ वगैरह हैं वो इम्पोज करना शुरू कर दिया, जिससे एक पैसा आना शुरू हो गया कंपनी के पास। तो ये सारे फाइनेंशियल रिफॉर्म जो हैं वो विलियम बेंटिक ने अपने समय में किए थे, जिससे <coughs> कंपनी की जो <coughs> फाइनेंशियल हालत है, कंपनी की जो हालत ख़राब चल रही है उसको इम्प्रूव किया जा सके। क्लियर इतनी चीज़ें? चलिए अगली बात यहाँ पे करते हैं, सती प्रथा को ख़त्म करना, सती प्रथा को बैन करना। अब कोई ये पहले व्यक्ति नहीं उठ के चले आ रहा है जो कि सती प्रथा के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, ऐसा नहीं है। अगर आप पुराना हिस्ट्री पढ़ेंगे तो अकबर भी थे जिन्होंने सती प्रथा को बंद करने की कोशिश की, इसके अलावा पोर्चुगल्स भी थे जिन्होंने सती प्रथा पर बैन करने की कोशिश की। लेकिन हाँ, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे उन्होंने एक पूरा कानून व्यवस्था ही बना दी कि भाई सती प्रथा नहीं होगी, सती प्रथा को हम बंद करेंगे और कोई भी व्यक्ति ऐसा करता है या करवाता हुआ पाया जाता है तो उसको हम सज़ा देंगे। तो इसके पहले इतने स्ट्रिक्ट रूल्स या कानून व्यवस्था नहीं थी जो कि यहाँ पर इंट्रोड्यूस की गई थी विलियम बेंटिंक के द्वारा, और इनकी पूरी मदद की थी राजा राम मोहन रॉय ने। आइए पूरी कहानी को हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। अब ये बात तो आपको पता है, जो सती का प्रैक्टिस है वो काफ़ी लंबे समय से हमारे देश में प्रचलित था। अभी सती क्या होता है? तो सती क्या होता है, जब किसी फीमेल के हस्बैंड की डेथ हो जाती थी, जब किसी फीमेल के हस्बैंड की डेथ हो जाती थी तो हस्बैंड की चिता के साथ जो है वो उसकी वाइफ भी जल जाती थी, उसकी वाइफ को भी वहाँ पे दफ, मतलब जला दिया जाता था। इसको हम सती कहते थे। पहले जो सिस्टम था ना वो अपनी मर्जी से था कि अगर कोई वाइफ है उसका हस्बैंड मर गया है तो हाँ आप अपनी इच्छा से सती हो सकती हो। लेकिन वैदिक एरा के बाद और आगे चलते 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 ये जोर जबरदस्ती किया जाने लगा। मतलब अगर कोई फीमेल, कोई महिला उसके पति की मृत्यु के बाद वो सती नहीं होना चाहती तो भी उसको जबरदस्ती सती होना पड़ता था। इससे समाज में स्त्रियों की जो स्थिति थी ना वो और भी ज़्यादा खराब होने लगी। जब तक अपनी इच्छा से हो रहा था तो ठीक था, अभी जबरदस्ती होने लगी तो चीज़ें खराब तो हो ही जाएंगी। तो ये सती प्रथा काफ़ी लंबे समय से हमारे देश में चल रही थी। ठीक है। The practice of sati was first ban in Goa in fifteen fifty. तो पंद्रह सौ पंद्रह में गोवा में पहली बार सती को बैन करने का काम पोर्चुगल्स ने किया था, ठीक है ना। लेकिन ये केवल उस छोटे से एरिया में ही था और इनकी प्रैक्टिस ज़्यादा एफिशिएंट हो नहीं पाई। उसके बाद डच और फ्रांसीसीज ने भी चिंसूरा और पौंडीचेरी में, डचेस ने चिंसूरा में और फ्रांसीसीज ने पौंडीचेरी में सती को बैन करने की कोशिश की थी, अकबर ने भी सती को बैन करने की कोशिश की थी, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे ब्रिटिशर्स ने पहली बार यहाँ पे सती को बैन करने की कोशिश कैलकाटा में की थी सेवनटीन नाइंटी एट में, लेकिन ये सराउंडिंग एरिया में एप्लीकेबल नहीं थी, बस छोटे से जो एरिया था बंगाल का वहाँ पर ही ये आपको देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पर जब एक सर्वे कराया गया एक सर्वे कराया गया और डेटा और को फैक्ट्स को जो कलेक्ट करने का काम किया गया, तो ऐसा पाया गया कि एटीन सेवनटीन में लगभग सेवन हंड्रेड विडोज ऐसी थी जिनको बंगाल अकेले में जला दिया गया था सती के नाम पर, ठीक है ना। ऐसा एक सर्वे से पता चला। तो अब यहाँ पर इस प्रैक्टिस को रोकने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, क्योंकि केवल और केवल बंगाल में ही सात सौ विधवा महिलाओं को जला दिया गया था सती के नाम पे, तो बाकी पूरे भारत में क्या घटनाएं थी तो आप सोच ही सकते हैं। जब बंगाल के एक छोटे से एरिया में सेवन हंड्रेड था तो पूरे भारत में कई हज़ारों में ये आंकड़ा पहुँच सकता था। तो यहाँ पर अब राजा राम मोहन रॉय जी, जिनको हम पुनर्जागरण का पिता भी कहते हैं, है ना, जिन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना भी की थी, और राजा राम मोहन राय जी की बायोग्राफी मैंने अलग से आपको कवर की हुई है, आप प्लेलिस्ट में जाके एक बार देखिएगा, जहाँ पे हमने इंडियाज़ हीरोज़ को कवर किया है, इंडिया के हिस्टोरिकल फिगर्स को कवर किया है, वहाँ पर राजा राम मोहन राय जी की बायोग्राफी भी मैंने कवर की है। तो राजा राम मोहन राय जी ने एक कैंपेन की शुरुआत की अठारह सौ बारह में सती प्रैक्टिस को रोकने के लिए। अठारह सौ बारह में सती प्रैक्टिस को रोकने के लिए, क्योंकि एक घटना इनके साथ भी हो गई थी, इनके भाई की डेथ हो गई थी, और इनकी भाई की जब डेथ हुई तो इनकी भाभी को फोर्सफुली, इनकी जो भाभी थी उनको फोर्सफुली कमिट करने के लिए कहा गया, सती के बारे सती करने के लिए कहा गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर इन्होंने कैंपेन चलाया कि हम सती प्रथा को रोकेंगे। तो जब भी कहीं भी इनको इन्फॉर्मेशन होती थी कि कोई हस्बैंड की डेथ हो गई है और वहाँ पे किसी फीमेल को सती किया जा रहा है, तो वो शमशान घाट पे पहुँच जाते थे और विद्रोह करते थे, विरोध करते थे कि नहीं, हम सती नहीं होने देंगे। और आप सभी तो जानते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो पुरानी, भले वो प्रथा सही हो अथवा सही ना हो, कोई भी व्यक्ति अगर रिफॉर्म करने की कोशिश करता है, पुरानी प्रथाओं को बदलने की कोशिश करता है, जो प्रथाएं खराब है उनको चेंज करने की कोशिश करता है, तो हमारे समाज में, हर एक समाज में कुछ ऑर्थोडॉक्स पर्सन ऐसे होते हैं जो रिफॉर्म्स को एक्सेप्ट नहीं करते। कुछ रूढ़िवादी विचारधाराओं के लोग हर कहीं आपको देखने को मिलते हैं जो इन सारी चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करते हैं और वो प्रोटेस्ट करते हैं, विद्रोह करते हैं, राइट। तो यहाँ पर भी एक व्यक्ति थे जिनका नाम था राधाकांत, देखिए जिनका नाम क्या था, राधाकांत जी थे। तो वो यहाँ पे विरोध करने लगे विरोध करने लगे कि यार हाँ, सदियों से चली आ रही है ये प्रथा। आप लोगों ने भानुगुप्त का जो अभिलेख है, भानुगुप्त का जो इंस्क्रिप्शन है वो भी देखा होगा, जो एरन से मिलता है, जहाँ पे सती होने का पहला साक्ष्य भी आपको मिलता है। तो काफ़ी पुराने समय से ये प्रथा चली आ रही है, तो आप ऐसे कैसे इस प्रथा को रोक सकते हैं, बंद कर सकते हैं। तो काफ़ी लोगों ने राजा राम मोहन रॉय जी का विरोध किया। तो उन्होंने एक वॉच ग्रुप भी बनाया था जो कि ये इन्वेस्टिगेट करते थे, देखने की देखने का काम करते थे कि कहाँ पे किसी फीमेल को सती किया जा रहा है, और वहाँ पे ये अपने पूरा मोर्चा लेके पहुँच जाते थे और उस फीमेल को सती होने से रोकने का काम करते थे।
इन्होंने संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी जो कि राजा राम मोहन रॉय जी की ही एक बुक थी, सॉरी पत्र पत्रिका थी, उसमें इन्होंने आर्टिकल लिखना शुरू किया और बताया कि आ, कहीं भी वेदास में, एपिक्स में ये बात नहीं लिखी गई है कि आपको सती होना आवश्यक है, इसको हम कमिट मतलब क्राइम कमिट करते हैं, ठीक है। इस तरीके से उन्होंने काफ़ी कैंपेन रन की और विलियम बेंटिक तो इसके सपोर्ट में थे ही, तो दोनों ने मिलकर यहाँ पे फाइनली एक लॉ पास कर दिया, एक कानून बना दिया, ठीक है ना। Fourth of December eighteen twenty nine, ये डेट आप चाहें तो बिल्कुल दिमाग में स्टोर कर सकते हैं कि चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस को पूरी तरीके से ये जो सिस्टम चला आ रहा था, जो सती प्रथा चली आ रही थी, ये जो प्रैक्टिस चली आ रही थी, इसको बैन करने का काम किया था विलियम बेंटिक ने। और बोला गया था अगर आप सती करते हो या इन्वॉल्व होते हो, इस पे पाए जाते हो, तो ये आपको एक इंसान का जैसा आप मर्डर करते हो ना, उसी के अंतर्गत इसको हम कंसिडर करेंगे और आपको यहाँ पे कल्पित मानते हुए आपको सज़ा देंगे। लेकिन ये जो सती प्रथा बैन की थी ना, ये बंगाल में, बंगाल प्रेसिडेंसी के एरिया में ही इसे बैन करने का काम किया था, क्योंकि धीरे धीरे फिर इसको एक्सटेंड किया गया, क्योंकि पूरा का पूरा मामला, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या थे, विरोध में थे, जैसा कि मैंने बताया, तो बहुत सारे जब लोग विरोध में थे तो ये पूरा का पूरा मामला कहाँ था, लंदन चला गया, प्रीवी काउंसिल चला गया, लंदन में चला गया। और लंदन में जब ये मामला सुनवाई हो रही थी तो उन्होंने भी अठारह सौ बत्तीस में अठारह सौ बत्तीस में अपना वर्डिक्ट दिया, अपना फैसला दिया कि हाँ सती प्रथा गलत है और ये जो कानून व्यवस्था बनाई गई है वो आगे फॉलो की जाएगी। लेकिन अभी भी फिर क्या हुआ था, इसके बाद भी कई सारे ऐसे प्रिंसली स्टेट थे, स्पेशली जो राजपुताना का एरिया था, राजपुताना में पर्टिकुलरली सती अभी बैन नहीं हुई थी, अभी भी वहाँ पर सती हो रही थी। लेकिन धीरे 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 आप देखेंगे अठारह सौ छियालीस तक जयपुर में भी सती को बैन करने का काम कर दिया गया था। इतनी बातें क्लियर हो गई। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि यहाँ पे जो धारा नंबर सत्रह, धारा नंबर सत्रह जो एक्ट आया था ना, उस धारा सत्रह में आपको दिसंबर चार अठारह सौ उनतीस में सती प्रैक्टिस को बैन करने की बात यहाँ पे की गई थी। बाद में पहले तो इसको बंगाल प्रेसिडेंसी में बैन किया था, बाद में इसे मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में भी अठारह सौ तीस तक बैन कर दिया गया था। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए और ये सारी घटनाएं विलियम बेंटिंक के समय ही हो रही हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे हम female infanticide. Female infanticide was one of the most heinous and the heartless crime committed by the civil people. अब होता क्या था, और आज भी हमारे देश के कई ऐसे हिस्सों में जब किसी बेटी का जन्म होता है तो उसको मार दिया जाता है, या फिर जैसे कि हमारे देश में सोनोग्राफी करना अलाउड नहीं है, उसका एक रीज़न यही है उसका एक रीज़न यही है कि अगर पता चल जाता था कि लड़की है तो उसको पेट में ही मार दिया जाता था, क्योंकि ऐसा माना जाता था, ऐसा माना जाता कि लड़की को जन्म हुआ, लड़की का जन्म हुआ तो उसकी शादी होगी तो दूसरे परिवार के सामने झुकना पड़ेगा, या लड़की का जन्म हुआ तो वो उसके दहेज के लिए खर्चा होगा, इस तरीके से लोगों का सोचना था। तो इसलिए जो लड़कियां होती थी, जो छोटी बच्चियां होती थी जिनका जन्म होता था, उनको बचपन में ही मार दिया जाता था। और ये जो प्रैक्टिस थी फीमेल इन्फेंट को मारने की, ये राजपुताना, पंजाब, मालवा और कच्छ के रीजन में बहुत अधिक मात्रा में फैली हुई थी। तो इसलिए इसके लिए भी इन्होंने कानून बनाया बेंटिक ने। और बेंटिक ने ये जो आपका चाइल्ड सेक्रीफाइस हो गया, बच्चों की बलि देना या फीमेल इन्फेंटिसाइड हो गया है ना, इन सबको रोकने के लिए विलियम बेंटिक ने कानून बनाने का काम किया और इसे एक पनिशेबल ऑफेंस बनाया कि आप अगर ऐसा करते हुए पाए गए तो आपको बहुत ही कड़ी सज़ा दी जाएगी। तो ये काम भी विलियम बेंटिक ने किया था। ठीक है, चलिए अब अगली बात विलियम बेंटिक ने क्या की थी, suppression of thugs by the William Bentinck. अभी ठग्स क्या होते हैं, ठग्स क्या होते हैं, अच्छा चलो एक कहानी बताते हैं ठग्स के बारे में। आप लोगों ने ऐसा सुना होगा या कभी न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा या किसी पिक्चर में देखा होगा कि आप ट्रेन में जा रहे हैं और ट्रेन में सामने वाली सीट में कोई एक सज्जन व्यक्ति बैठा हुआ है, बढ़िया टीका वीका लगा, एकदम सज्जन दिख रहा है, और आपसे हाय हेलो बात करना शुरू किया। धीरे धीरे बात करते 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 आप लोगों की बातें अच्छी ज़्यादा होने लगी। ऐसा लगने लगा कि वो व्यक्ति को तो हम बरसों से जानते हैं, हम अपनी बातें उसको शेयर कर रहे हैं, वो हम अपनी बातें हमको शेयर कर रहा है। कुछ देर बाद फिर वो हमको कुछ खाने के लिए ऑफर करता है और हम खा लेते हैं, और उस खाने में कोई नशीला पदार्थ मिला है, हमें नींद आ जाती है, हम बेहोश हो जाते हैं और वो हमारा सामान लूट के गायब हो जाता है। इसलिए आप लोग देखा होगा रेलवे स्टेशन पर एडवाइजरी चलती रहती है, किसी भी अनजान व्यक्ति के द्वारा दिया गया कुछ भी ना खाएं, होता है ना, यही कहलाते हैं ठग्स। तो ठग्स कोई डकैत नहीं बोलेंगे कि लूटमार कर रहे हैं, लूटमार तो कर रहे हैं लेकिन वो ऐसे डाकू बन के लूटमार नहीं कर रहे हैं, वो एक बिजनेसमैन बन के, एक व्यापारी बन के और एक तीर्थयात्री बन के कि हम तीर्थ यात्रा पे जा रहे हैं, हम तो महाकाल के दर्शन के लिए जा रहे हैं और रास्ते में जो भी लोग मिल रहे हैं उनसे प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं। और जंगल के एरिया में जैसे पहुंचे उन व्यक्तियों को क्या किया, या तो अपने जो रुमाल वगैरह रखते थे उससे मार दिया, गड्ढा खोदा, वहीं दफना दिया, उसका पूरा सामान लूट लिया। ये कहलाते थे ठग्स। और ये समस्या बहुत बुरी तरीके से उस समय फैली हुई थी हमारे देश में। ठीक है, इतनी चीज़ें तो ठग्स आपको समझ में आ गए, ठीक है ना। ये जनरली गैंग्स में ट्रेवल करते थे, मर्चेंट की वेशभूषा में या तीर्थयात्रियों की वेशभूषा में ट्रेवल करते थे, लोगों को बहला फुसलाने का काम करते थे और फिर जंगल में सुनसान में ले जाके उनको रुमाल से उनको मार देते थे और उनका सामान लूट लेते थे। ये ठग्स की समस्या चल रही थी। तो ठगी प्रथा को रोकने का काम विलियम बेंटिक ने किया था। तो विलियम बेंटिक ने यहाँ पर एक ऑफिसर अपॉइंट किया था जिनका नाम था विलियम हेनरी स्लीमैन। इनका नाम बिल्कुल भी नहीं भूलना है, ठीक है। William Henry Sleeman, Henry Sleeman का नाम आपको नहीं भूलना है। इन्होंने ऑफिसर अपॉइंट किया था, ठीक है ना। ये ऑफिसर अपॉइंट किया था जो कि जिनका काम था इस ठगी प्रथा को रोकने का काम।
ठीक है, जो ठग्स थे ना, तो ठग्स को इन्होंने विलियम बेंटिक और विलियम हेनरी स्लीमैन ने अठारह सौ पैंतीस में ठगी एंड the डकैती डिपो की स्थापना की थी और इसके लिए एक सुपरिटेंडेंट अपॉइंट भी किया था। बाद में जो हेनरी स्लीमैन थे, जो कि सुप्रीमेंट सुपरिटेंडेंट थे, उनको बाद में प्रमोट करके कमिश्नर बना दिया गया था। इसके अलावा जो ठगीज थे ना, उनको ठगीज को पकड़ के यहाँ पे जबलपुर में, जबलपुर मध्य प्रदेश में है, ठीक है, तो जबलपुर में इन्होंने एक, जैसे कि कोई बहुत दारू पीता तो उसके लिए रिहैब सेंटर बनाते हैं ना, वहाँ पे उनको भेज दिया जाता है कि आप ठीक हो जाओगे वहाँ, ठीक है ना। वैसा ही ये जो ठगीज थे ना, उनके लिए एक डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना की गई थी स्लीमैन और विलियम बेंटिंक के द्वारा जबलपुर में, ठीक है। वहाँ पर इनको भेजा जाता था और मतलब इनको कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती थी कि आप जो कर रहे हैं वो मत करो, है ना, इस तरीके से। तो काफ़ी सारे ठगों को यहाँ पर रोकने के लिए इन्होंने पूरा व्यवस्था चलाई, ठीक है ना, और ठगों को जो है वो जबलपुर में रखा जाता था। इस तरीके से ठगी प्रथा पर रोक करने का काम भी विलियम बेंटिक ने किया। और जो ऑफिसर या सुपरिटेंडेंट थे वो कौन थे? विलियम हेनरी स्लीमैन थे। तो ये काम विलियम बेंटिक ने किया। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इंट्रोडक्शन टू इंग्लिश एजुकेशन। अब समझिएगा यहाँ से कहानी क्या शुरू हो रही है। देखिएगा, अठारह सौ तेरह के मैंने चार्टर एक्ट के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दी थी। अठारह सौ तेरह में जो चार्टर एक्ट आया था उसमें कहा गया था कि एक लाख रुपया एक लाख रुपया जो है वो एजुकेशन में, इंडियन एजुकेशन पे खर्चा किया जाएगा। आप तो एक्ट बना के बोल के निकल लिए, अब कैसे खर्चा होगा, कैसे होगा, अब इस पे तो कोई डिस्कशन हुआ नहीं था। तो यहाँ पे अब डिस्कशन होना शुरू हुआ कि जो एक लाख रुपए है जो इंडियन एजुकेशन पे हमें खर्चा करना है, तो वो हम किस तरीके से खर्चा करें। मतलब क्या जो प्राच्य शिक्षा है, मतलब जो अभी तक जो ट्रेडिशनल एजुकेशन चली आ रही है कि वेदों का ज्ञान है, संस्कृत का ज्ञान है, क्या हम उसको ही बढ़ावा दें जो ट्रेडिशनल एजुकेशन है, या जो आपकी वेस्टर्न एजुकेशन है, इंग्लिश एजुकेशन है, जो साइंटिफिक टेम्परमेंट हमको जो है वो बढ़ाना है इंडियंस का, कि हमें साइंस के फील्ड में लोगों को एडुकेट करना है, तो उस फील्ड में हम एक लाख रुपया खर्च करें। तो ये दो बातें यहाँ पर हमारे देश में चल रही थी कि प्राच्य शिक्षा पे खर्च किया जाए या पाश्चात्य शिक्षा पे जो है वो खर्चा किया जाए एक लाख रुपए। मैं आपको बता दूं कि राजा राम मोहन रॉय जी जो थे वो वेस्टर्न एजुकेशन, मतलब जो पाश्चात्य शिक्षा देनी चाहिए और एक लाख रुपए पाश्चात्य शिक्षा पे खर्चा किया जाना चाहिए, वो उसके फेवर में थे, क्योंकि वो चाहते थे कि इंडियंस को जो है वो साइंस का, मैथ्स का नॉलेज हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये डिस्कशन यहाँ पे चल रहा था, क्लियर। तो इसलिए यहाँ पे जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे उन्होंने यहाँ पर एक कमेटी बनाई और उस कमेटी को चेयर कौन कर रहे थे? लॉर्ड मैकाले। आप लोगों ने लॉर्ड मैकाले का नाम जरूर सुना होगा। हमारे देश में जो इंग्लिश एजुकेशन लेकर आने का क्रेडिट आप बोल सकते हैं वो लॉर्ड मैकाले को ही जाता है। और लॉर्ड मैकाले ने ही रिकमेंड किया था कि हमें एडवांसमेंट ऑफ एजुकेशन, मतलब साइंस को बढ़ावा देना है, इंग्लिश एजुकेशन को बढ़ावा देना, इस पे हमें काम करना चाहिए। और लॉर्ड मैकाले की जो रिपोर्ट थी ना, उससे इम्प्रेस हुए थे विलियम बेंटिक, और विलियम बेंटिक ने फिर डिसाइड किया कि हम जो खर्चा एक लाख रुपए करेंगे वो पाश्चात्य शिक्षा पे करेंगे, इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश सिखाने में है ना, साइंस सिखाने में हम यहाँ पे खर्चा करेंगे, ये बात यहाँ पे बोली गई थी। तो इस तरीके से इंग्लिश एजुकेशन इंट्रोड्यूस की गई थी भारत में। इतनी चीज़ें क्लियर है, ठीक है। इसके अलावा अभी तक क्या होता था, हमारी जो COURT थी, क्योंकि आपको पता था मुगल्स रहा करते थे हमारे देश में, है ना, और मुगलों की जो COURT लैंग्वेज थी, जो दरबार की भाषा या COURT की भाषा थी, वो फार, फारसी थी। तो अभी तक भी क्या हो रहा था, हमारे COURT में जो आ, सुनवाई होती थी, जो कार्रवाई चलती थी, प्रोसीडिंग चलती थी, वो फारसी लैंग्वेज में चलती थी। तो यहाँ पर यहाँ पे लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कहा कि नहीं, अब आपके जो लोअर कोर्ट्स होंगे, लोअर कोर्ट्स जो होंगे वहाँ पर जो रीजनल लैंग्वेज, जैसे बंगाल है तो बंगाली लैंग्वेज है, है ना, उड़ीसा है तो उड़िया लैंग्वेज है, या हिंदी और उर्दू लैंग्वेज है, तो लोअर COURT में जो आपकी सुनवाई या प्रोसीडिंग होगी वो हिंदी में होगी, आपकी लोकल लैंग्वेज में होगी। और इसके अलावा जो हायर कोर्ट्स होंगे ना, हायर कोर्ट्स में जो प्रोसीडिंग होगी वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगी। ये बात भी किसने शुरू की थी, तो विलियम बेंटिक ने शुरू की थी। In eighteen thirty five the government pass a resolution making English the official and literacy language of India. ये बात यहाँ पे आपको याद रखनी है। इसके अलावा विलियम बेंटिक ने ही कैलकाटा मेडिकल कॉलेज की स्थापना अठारह सौ पैंतीस में की थी। अठारह सौ पैंतीस में ही विलियम बेंटिक ने कैलकाटा में मेडिकल कॉलेज को सेटअप करने का काम किया था। क्लियर है इतनी चीजें? चलिए अब आगे क्या हो रहा है, आगे क्या हो रहा है वो भी हम जान लेते हैं। Okay, so judicial reform of William Bentinck. तो जुडिशियल रिफॉर्म इन्होंने क्या किया, पहले हमको थोड़ा सा पास्ट जानना पड़ेगा तभी तो प्रेजेंट में हम बात कर पाएंगे और फ्यूचर की कहानी समझ पाएंगे, राइट। तो यहाँ पर देखिएगा, जब लॉर्ड कॉर्नवालिस आए थे तो कॉर्नवालिस कोड लेकर आए थे और उन्होंने भी काफ़ी सारे जुडिशियल रिफॉर्म किए थे, ठीक है ना। उन्होंने क्या किया था, जो आपके एक होते हैं दीवानी दीवानी कानून, मतलब आपके जो ज़मीन वगैरह से रिलेटेड जो मामले होते हैं, और दूसरे होते हैं क्रिमिनल केसेस। क्रिमिनल केसेस जिसमें आपको मार दिया, मर्डर कर दिया, हत्या कर दी, इस तरीके के जो मामले होते हैं, है ना। दो प्रकार के मामले आपने आज भी हमारे देश में होते हैं, तब भी होते थे, ठीक है ना। तो आइए इन पे चर्चा करते हैं। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो था वो बिहार, बंगाल और उड़ीसा को यहाँ पे चार डिवीज़न में डिवाइड करके रखा था और हर एक डिवीज़न में एक सर्किट COURT यहाँ पे बनाई हुई थी। तो एक सर्किट COURT बनाई गई थी और सर्किट COURT का जो सबसे बड़ा अदालत थी या सबसे बड़ा अपीलेट जो COURT था वो कैलकाटा में था, ठीक है। इतनी चीज़ें। Beside these were four provisional court of appeal at Calcutta, Murshidabad, Dhaka and Patna. जैसा कि मैंने कहा कि चार यहाँ पे अपीलेट COURT बनाई थी और सबसे बड़ी जो अपीलेट COURT थी वो कहाँ थी, कैलकाटा में थी, ठीक है। अब हुआ क्या कि कैलकाटा में आपने अपीलेट COURT बनाई। अब धीरे धीरे जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी ना, उनकी एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी थी। धीरे धीरे जो कैलकाटा का एरिया था, बंगाल प्रेसिडेंसी का एरिया था, वो तो एक्सपांड होते गया। पहले एरिया इतना था, अब एक्सपांड होके इतना हो गया तो ज़्यादा पॉपुलेशन आ गई ना, ज़्यादा एरिया इसमें कवर हो गया। तो कोई व्यक्ति यहाँ पर है तो उसको फिर यहाँ तक अपना मामला लेके आना पड़ेगा, तो आने जाने में समय खर्च होगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे केसेस की पेंडेंसी ज़्यादा बढ़ने लगी और खर्चे बहुत ज़्यादा होने लगे।
तो ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे समझ में आ रही थी, ये सारी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा यहाँ पे होने लगी थी, ठीक है। इतनी चीज़ें, तो एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, इतनी चीज़ें क्लियर है। तो अब यहाँ पे लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सोचा कि हम ये जो provisional court of appeal and circuit court है है ना, जो आपके प्रोविजनल COURT ऑफ अपील है और सर्किट COURT है, इनको हम ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि एक तो क्राउड भी बढ़ रहा है, डिस्टेंस भी बहुत ज़्यादा होती है, टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है, पेंडेंसी भी बहुत ज़्यादा है, खर्चे भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो इन सारी कहानियों को पहले तो हम क्या करते हैं, एक काम करते हैं, बंद करते हैं, ठीक है। और उन्होंने अठारह सौ उनतीस में एक रेगुलेशन पास किया। क्या रेगुलेशन पास किया? जो कमिश्नर होते हैं ना, आज भी हमारे देश में कमिश्नर होते हैं ना, तो ये जो provisional court of appeal and circuit है, उनकी जगह commissioner of revenue and circuit को हम अपॉइंट करेंगे। हम हर एक, जैसे कि बंगाल प्रेसिडेंसी है ना, तो बंगाल प्रेसिडेंसी को हम ट्वेंटी डिवीज़न में डिवाइड करेंगे। पहले था कि आपने पूरा यहाँ पे चार डिवीज़न ही बना के रखे थे, अब यहाँ पे पूरा बंगाल प्रेसिडेंसी को बीस डिवीज़न में डिवाइड किया और हर एक डिवीज़न में एक सेपरेट कमिश्नर होता था और उस कमिश्नर के पास अधिकार होते थे कि वो आपके अपील को सुने, उनका जजमेंट करे, तो जिससे पेंडेंसी भी कम होगी, है ना, और सबकी पहुंच भी पॉसिबल हो पाएगी कि हर एक व्यक्ति कमिश्नर के पास जा पाएगा, क्योंकि बीस डिवीज़न है, है ना, तो हर एक व्यक्ति कमिश्नर के पास जाएगा, अपनी अपील कर पाएगा। तो उन्होंने ये इंट्रोड्यूस करने का काम यहाँ पर किया था। For revenue cases, these commissioner work directly under the Board of Revenue and the, for the criminal cases, they work under the Sadar Nizamat Adalat. साथ ही साथ दीवानी और सदर निजामत अदालत को ओपन करने का काम इलाहाबाद में भी कर दिया था। इतनी चीज़ें इन्होंने की, ठीक है, इतनी चीज़ें। अब अगली बात इन्होंने क्या कही, इन्होंने कहा कि इंडियंस जो हैं उनको भी हायर पोजीशन पे पहुंचने का अधिकार होता है, हम तो कोई भेदभाव नहीं करते। तो भेदभाव हटाने का काम सबसे पहले एक शुरुआत मतलब कह सकते हैं कि विलियम बेंटिक ने की थी। उन्होंने अठारह सौ इकतीस में एक रेगुलेशन पास किया जिसमें कहा कि जो रिस्पेक्टेबल इंडियंस होंगे उनको जिला या सिटी COURT में मुंसिफ की तरह अपॉइंट किया जाएगा। किसकी तरह? मुंसिफ की तरह। और ये मुंसिफ मुंसिफ की एक सैलरी भी होगी और तीन सौ रुपये तक के जो केसेस होंगे वो मुंसिफ सुनेगा। तीन सौ से ऊपर के केसेस फिर आगे की अदालत में ट्रांसफर होंगे, लेकिन तीन सौ रुपये तक के केसेस जो होंगे वो मुंसिफ चुनेगा सुनेगा। और मुंसिफ कौन होंगे? इंडियंस होंगे, और उनकी एक प्रॉपर सैलरी होगी। लेकिन ये जो मुंसिफ होंगे ना वो ब्रिटिशर्स के केस नहीं सुनेंगे, ये केवल इंडियंस के लिए है, ब्रिटिशर्स के केस ये नहीं सुनेंगे, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने मुंसिफ के अलावा आगे एक और सेपरेट रेगुलेशन बनाया गवर् गवर्नर जनरल इन काउंसिल में, और इन्होंने सदर अमीन को अपॉइंट किया। सदर अमीन जो थे वो जिला और सिटी COURT में अपॉइंट किए जाते थे, लेकिन ये भी जो थे वो केवल और केवल इंडियंस के ट्रायल ही देखते थे, यूरोपियंस के ट्रायल से कंडक्ट नहीं करते थे। इतनी चीज़ें हुई, ठीक है। अब अगली बात करते हैं जूरी सिस्टम। आप लोग आज भी देखते हैं कोई भी जो बड़ा फैसला आता है, वर्डिक्ट आता है, तो हम बोलते हैं ना तीन दो से फैसला आया, मतलब पांच जजेस की एक बेंच थी जिसको हमने जूरी बोला, तीन ने फेवर में फैसला दिया, दो ने अपोजिशन में फैसला दिया। तो इस तरीके से हम बातें करते हैं। तो जूरी सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने की शुरुआत किसने की थी? तो वो विलियम बेंटिक ने की थी एटीन थर्टी टू में। एटीन थर्टी टू में इन्होंने जूरी सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था बंगाल में। तो ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। क्लियर इतनी चीज़ें।
तो ये सारे रिफॉर्म जो है किसने किए हैं? विलियम बेंटिक ने किए हैं। आइए समझते हैं और क्या कर डाला। चलिए, इनके समय आया था चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। अब देखिएगा <coughs> हो क्या रहा था, जो इंग्लैंड था, जो ब्रिटेन था, वहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हो रहा था, नई नई कंपनीज बन रही थी और कंपनी जब बनती तो उनको व्यापार करने के लिए जगह भी चाहिए होती है, ठीक है ना। उसके अलावा लिबरल मूवमेंट भी जो थे, लिबरल जो रिफॉर्म थे, है ना, उदारवादी जो फेस चल रहा था वो भी ब्रिटेन में चल रहा था अठारह सौ बत्तीस में। तो ये जो पूरा एक एटमॉस्फेयर बन चुका था, इसलिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस आया। तो चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस में बेसिकली इन्हीं दो बातों पर ध्यान दिया गया कि भारत में क्या लिबरलाइजेशन या उदारवादीकरण की ज़रूरत है, किस तरीके से भारत में अब हम रिफॉर्म कर सकते हैं, और इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हो रहा है तो अब हमें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की कंप्लीट मोनोपोली को ख़त्म करना पड़ेगा। तो इन दोनों फैसलों के साथ जो है वो चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस आया था। इसको हम सेंट हेलेना एक्ट के नाम से भी जानते हैं। ये जो अठारह सौ तैंतीस का एक्ट है इसको हम सेंट हेलेना एक्ट के नाम से भी जानते हैं। रीज़न is that कि जो कंट्रोल था आइलैंड पर, सेंट हेलेना आइलैंड का पर जो कंट्रोल था वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्राउन uh, को ट्रांसफर कर दिया था। Control of the island of Saint Helena was transfer from the East India Company to the crown. ठीक है, अब देखिए अठारह सौ तेरह का जो चार्टर एक्ट था, अठारह सौ तेरह का जो चार्टर एक्ट था वो मैंने आपको बताया था, उसमें जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की एक तरीके से मोनोपोली को ख़त्म करने का काम किया था और दूसरी जो यूरोपियन कंपनीज थी या ब्रिटिश ब्रिटेन की कंपनीज थी उनको अलाउ किया था कि वो भारत में आके व्यापार कर सकती हैं, लेकिन चाइना के साथ ट्रेड और टी का ट्रेड, उस पर monopoly British East India Company की थी। ये बात मैंने आपको पहले भी बताई है। चाय के साथ व्यापार और चीन के साथ व्यापार पे monopoly British East India Company की थी कि इस पे व्यापार करने का अधिकार ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का है। बाकी सारे एरियाज को ओपन कर दिया गया था और दूसरी कंपनी को भी परमिशन दे दी गई थी कि वो भारत आके भारत में व्यापार कर सकते हैं। लेकिन अभी जब चार्टर एक्ट आ रहा है ना, तो इस चार्टर एक्ट में जो कंपनी की मोनोपोली थी चाइना के साथ ट्रेड पर और टी के साथ ट्रेड पर, उसको भी यहाँ पे ख़त्म करने का काम किया गया। मतलब पूरे तरीके से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली थी वो ख़त्म कर दी गई। ठीक है, अगली बात इस चार्टर एक्ट में कही गई कि जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल होगा अब से वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हो जाएगा, ये बात यहाँ पर बोल दी गई। तो आप देखेंगे जो विलियम बेंटिक है उनका समय अठारह सौ अट्ठाईस से लेकर अठारह सौ पैंतीस तक का है और ये चार्टर एक्ट कब आ रहा है? अठारह सौ तैंतीस में आ रहा है। मतलब बंगाल के जो लास्ट आप बोलेंगे कि last governor general of Bengal William Bentinck थे और first governor general of India भी कौन थे? विलियम बेंटिक थे, क्योंकि उनके समय पे ही तो चार्टर एक्ट आ रहा है। ठीक है ना। और कई सारी legislative power, military power, civil power governor general of India को दी गई। और साथ ही साथ बोला गया कि जो बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी है उनके ऊपर भी legislative power governor general of India की होगी और पहले governor general of India Lord William Bentinck को बनाया गया। पिक्चर क्लियर है। चलिए अब आपने न्याय व्यवस्था इम्प्रूव करने की कोशिश की, आपने सर्किट COURT बनाया, आपने अपीलेट अदालत बनाई, सब कुछ बनाया, लेकिन हर अदालत में कोई केस जा रहा है तो आपको आपके केस को जो है वो कोडिफाई करने की ज़रूरत है, आपके केसेस के वर्गीकरण की ज़रूरत है, एक प्रॉपर आपके पूरा केसेस का डाटा होना चाहिए कि किस केस के लिए आप क्या सज़ा दे रहे हैं, किस अदालत ने क्या सज़ा दी। होता है ना, जैसे आज हम I P C के बारे में बात करते हैं तो I P C बहुत बाद में बनी, लेकिन लॉर्ड मैकाले ने जो है वो कोडिफाई करने का काम, इंडिया के जो लॉज हैं, कानून हैं, उनको कोडिफाई करने का काम शुरू कर दिया था। तो लॉ कमीशन इस चार्टर एक्ट के बाद इंडिया का पहला विधि आयोग या लॉ कमीशन बनाया गया था, है ना। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में बनता है। तो विधि आयोग या लॉ कमीशन यहाँ पे गठित किया गया अठारह सौ तैंतीस में, जिसके चेयरमैन लॉर्ड मैकाले थे और इन्होंने ही कोडिफाई इंडिया के जो अलग अलग कानून है उनको कोडिफाई करने का काम किया और बाद में जाके फिर ये I P C में कन्वर्ट हुआ था, जो बाद की पिक्चर है। लेकिन फिलहाल कोडिफिकेशन करने का काम लॉर्ड मैकाले ने किया और पहला विधि आयोग भी इसी चार्टर एक्ट के बाद बना था। अब दास प्रथा, तो दास प्रथा को खत्म करने के लिए भी कानून बनाया गया, है ना। दास प्रथा को खत्म करने के लिए ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कानून बनाया अठारह सौ तैंतीस में। फिर गवर्नर जनरल काउंसिल, तो हुआ क्या था, जब पिट्स इंडिया एक्ट आया था तो उसमें जो मेंबर्स थे गवर्नर काउंसिल में, गवर्नर जनरल काउंसिल में, उन मेंबर की संख्या कम कर दी गई थी। वापस से संख्या को बढ़ा दिया गया और कहा कि गवर्नर जनरल काउंसिल में चार मेंबर होंगे। कितने मेंबर होंगे? चार मेंबर होंगे। तीन मेंबर तो ठीक है, जो एक्स्ट्रा एक मेंबर है उसके पास बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड पावर होगी। वो केवल और केवल जो लेजिस्लेटिव पर्पस, मतलब जो कानून व्यवस्था वाले कानून हैं या फिर विधि वाले कानून हैं, उन पे ही अपना मशवरा देंगे, डिस्कशन करेंगे, डिसीजन देंगे, बाकी सारे कानून पे इनका कोई अधिकार नहीं होगा। तो मतलब ये जो चौथा पर्सन था इसके पास लिमिटेड पावर थी। इसके अलावा गवर्नर जनरल जो काउंसिल थी जिसमें अब चार मेंबर हो गए हैं, इन अथॉरिटी को एक और पावर दी कि वो कोई भी कानून है उसे अमेंड कर सकते हैं, वापस ले सकते हैं, ऑल्टर कर सकते हैं, ठीक है। ये बात इनको additional power governor general council को दे दी गई थी इस कानून के बाद, इस चार्टर एक्ट के बाद। तो I think आपको चार्टर एक्ट की जो मोटी मोटी सी बातें हैं वो आपको समझ में आ गई होंगी, क्लियर है। चलिए अब बात करते हैं कि कौन से पॉलिटिकल इवेंट जो है वो विलियम बेंटिक के समय हुए थे। तो विलियम बेंटिक के समय सबसे पहले क्या हुआ था, डायरेक्ट कंट्रोल ऑफ मैसूर। आपको पता है कि जो चौथे नंबर का एंग्लो मैसूर वॉर हुआ था सेवनटीन नाइंटी नाइन में खत्म हुआ था, जिसमें टीपू सुल्तान मारे गए थे। और टीपू सुल्तान के मारे जाने के बाद जो वाडियार डायनेस्टी के राजा थे उनको यहाँ पर मैसूर का राजा बना दिया गया था। काफ़ी समय लंबे समय तक ब्रिटिशर्स और मैसूर के रिलेशन अच्छे चल रहे थे, काफ़ी समय समय तक अच्छे चल रहे थे। लेकिन आगे जाके क्या हुआ, जो मैसूर के राजा थे ना, उनकी कुछ इस तरीके से पॉलिसीज आई कि जनता परेशान होने लगी, ज़्यादा टैक्सेस इम्पोज करने लगे, मिस गवर्नमेंट होने लगा, है ना, गवर, गवर्नर पूरी तरीके से रन नहीं हो रहा था। तो जिसके कारण यहाँ पर मिस गवर्नमेंट के चलते चलते यहाँ पर पूरा टेक ओवर या पूरा कंट्रोल मैसूर पर ब्रिटिशर्स ने कर लिया था।
ठीक है। These development led to the British to take direct control over the Mysore in eighteen thirty one. अठारह सौ इकतीस में मैसूर पे पूरा कंट्रोल किसने कर लिया था? ब्रिटिशर्स ने कर लिया था। और ये कंट्रोल अठारह सौ इक्यावन तक चला था, जब तक वापस से गवर्नमेंट को रिस्टोर नहीं कर लिया गया। ठीक है, तो पूरा कंट्रोल मैसूर का पर किसके आ गया था? तो आंसर हो जाएगा ब्रिटिशर्स पे आ गया था अठारह सौ इकतीस पे। नेक्स्ट बात करते हैं कुर्ग वॉर अठारह सौ चौंतीस। एकमात्र बैटल जो विलियम बेंटिक के समय हुई थी वो थी कुर्ग की वॉर, कुर्ग का बैटल। तो यहाँ पे जो राजा थे कुर्ग के, कुर्ग के राजा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में अठारह सौ चौंतीस में कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, दोनों के बीच में लड़ाई हुई थी, जिसमें कुर्ग के राजा बहुत बुरी तरीके से हार गए थे और उन्हें रिटायर कर दिया गया था और बनारस भेज दिया गया था। और कुर्ग को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया में विलय कर लिया गया था, कुर्ग को शामिल कर लिया था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में। तो अगर आपसे पूछा जाए कि विलियम बेंटिक के समय भारत का कौन सा ऐसा हिस्सा है जिसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में शामिल किया गया था, तो वो एकमात्र हिस्सा है कुर्ग, क्योंकि कुर्ग वॉर इनके समय लड़ी गई थी अठारह सौ चौंतीस में। ठीक है, और यहाँ पे एनेक्स कर लिया था, कब्जा कर लिया था कुर्ग पे लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, और उसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में शामिल कर लिया था। क्लियर? तो ये सारे इवेंट्स, ये सारी की सारी घटनाएं जो आज हमने पढ़ी, सीखी, ये किसके समय हुई थी? तो विलियम बेंटिंक के समय हुई थी। अब विलियम बेंटिंक के बाद की कहानी क्या होती है? तो विलियम बेंटिक अठारह सौ अट्ठाईस से अठारह सौ पैंतीस तक गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया रहते हैं। उसके बाद लॉर्ड मेटकॉफ जो हैं, जो कि एक सीनियर मेंबर ऑफ काउंसिल होते हैं, वो senior member of council अठारह सौ पैंतीस में भारत के नए गवर्नर जनरल बनते हैं लॉर्ड मेटकॉफ। और लॉर्ड मेटकॉफ के कुछ मतलब इनका टेन्योर तो काफ़ी कम समय का था, बहुत कम समय तक का टेन्योर था, बट इन्हों का इनका जो रिफॉर्म इन्होंने किया, इनके द्वारा जो मेजर्स लिए गए वो एक रिमार्केबल है। इन्होंने लिबरलाइजेशन या लिबर्टी दी थी प्रेस को, लिबर्टी दी थी प्रेस को। कई सारे सैंक्शंस थे, कई सारे कानून थे, प्रेस की फ्रीडम को रिस्ट्रिक्टेड किया गया था, प्रेस की फ्रीडम को रोका गया था। तो प्रेस को वापस से लिबर्टी, वापस से फ्रीडम देने का काम लॉर्ड लॉर्ड मेटकॉफ ने किया था। इसलिए लॉर्ड मेटकॉफ को हम भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता, liberator of Indian press, liberator of Indian press या फिर भारतीय प्रेस का भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता, ये टर्म आप लोगों ने देखा भी होगा, मुक्तिदाता भी कहा जाता है। बाद में इनको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया, पॉलिटिकल प्रेशर बहुत ज़्यादा था और बाद में फिर इस जो कानून इन्होंने बनाए थे वो वापस ले लिए गए, लेकिन इन्होंने लिबर्टी देने का काम किया था प्रेस को। फिर लॉर्ड मेटकॉफ अठारह सौ पैंतीस में बने थे गवर्नर और उसके बाद इनका टेन्योर काफ़ी कम समय का था और फिर अठारह सौ छत्तीस में ही लॉर्ड ऑकलैंड जो है वो भारत के नए गवर्नर बन जाते हैं। तो आगे की कहानी आगे के वीडियो में हम समझेंगे। I hope इतनी पिक्चर तो आपको क्लियर हो गई होगी कि लॉर्ड विलियम बेंटिक ने क्या क्या रिफॉर्म किए, क्या क्या नई पॉलिसी बनाई, कौन से कानून बनाए और कौन से एरिया को Britishers British East India Company में मिलाने का काम किया। सो, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में ऐसे ही कोई नए गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की स्टोरी सुनने के लिए। तब तक अपना ध्यान रखेंगे। Take care and bye bye.